Hello everyone, welcome to Quant Study. आज का जो हमारा सेशन है इसमें हम कुछ नया पढ़ेंगे नहीं, बल्कि आज का हमारा जो सेशन है वो है PRACTICE SESSION, और इसमें हम जो टॉपिक्स कवर करेंगे वो हैं एजिस, परसेंटेज, रेशियो प्रोपोर्शन और क्वाड्रेटिक इक्वेशंस। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा आप हमें यूट्यूब पर फॉलो कीजिए। उसके अलावा हम फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव हैं। ये रहे डायरेक्ट लिंक आपकी स्क्रीन पर, हमें जल्दी से हर जगह फॉलो कीजिए और कोई भी अपडेट को मिस मत कीजिए। ये रहे वो टॉपिक्स जो मैं आपको कवर कराऊंगा। इसमें से मैं परसेंटेज, रेशियो प्रोपोर्शन, एजेस आपको करा चुका हूँ और आज इन्हीं का PRACTICE SESSION है। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो है वो आपको VISHAL सर करवाएंगे। अगर आपने अभी तक वो अटेंड नहीं किया हुआ तो आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन के क्वेश्चन स्किप कर सकते हैं। जब आप वो टॉपिक अटेंड कर लेंगे तब आप आइए और उनके क्वेश्चंस को अटैम्प्ट कीजिए। जो टॉपिक्स मैंने आपको अभी दिखाए वो आपको मिल जाएंगे इस प्लेलिस्ट में। ये टॉपिक्स जब भी कवर होंगे आप इस प्लेलिस्ट में जाके आराम से देख सकते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले मैं आपको एक, एक कंसेप्ट बता देता हूँ मिक्स्ड फ्रैक्शन का। वो इसके मिक्स्ड फ्रैक्शन के क्वेश्चन भी आपको इस सेशन में दिखेंगे, तो उन्हें अटेम्प्ट करने से पहले उन्हें सीख लेना ज़रूरी है। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहला रूल तो यही होता है कि जो न्यूमिनेटर होता है वो हमेशा डिनोमिनेटर से बड़ा, बड़ा होना चाहिए, तभी आप उसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर पाएंगे, अदरवाइज़ आप उसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट नहीं कर सकते। मिक्स्ड फ्रैक्शन का पैटर्न कुछ ऐसा होता है, सबसे नीचे डिनोमिनेटर तो आपको आता ही है, पता ही है कि क्या होता है। इस तरफ आएगा क्वोशेंट और सबसे ऊपर आएगा रिमाइंडर। अभी क्वोशेंट और रिमाइंडर क्या है ये मैं आपको अभी क्लियर कर देता हूँ। देखिए, अगर हमें 70 को 9 से डिवाइड करना है तो हम जनरली स्कूल time में हमने जो सीखा है हम कैसे करते थे, 70 ऐसे लिखते थे, 9 यहाँ पर लिखते थे, और हम पहले 70 से एक छोटा नंबर और 70 के जो नियरेस्ट है वो नंबर ढूंढते थे जो 9 के टेबल में आ रहा है। ठीक है, तो हम 9, हमें पता है 9 7 से 63 है, हम ऊपर लिखते थे 7 और हम यहाँ लिख देते थे 63, और हमारे पास जो बचता था 70 से माइनस करके उसको हम यहाँ लिख देते थे। ठीक है, अब इसमें क्वोशेंट क्या है, क्वोशेंट वो है जो हमने 9 के साथ मल्टीप्लाई करके ऊपर लिखा है, यानी कि 7 जो है वो हमारा आ गया क्वोशेंट जो ऊपर लिखा है। और रिमाइंडर क्या है, रिमाइंडर वो है जो हमने 70 से माइनस किया जब 63 को, तो जो रिजल्ट आया वो हुआ रिमाइंडर। देखिए, इसमें डिविडेंड और डिवाइजर का कंसेप्ट भी मैं आपको बता सकता हूँ, पर चार नई टर्म्स याद करने से अच्छा है कि आप डिविडेंड और डिवाइजर को न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में के कंसेप्ट में ही रहने दीजिए, क्योंकि वो मैंने आपको अच्छे से क्लियर किया हुआ है। ठीक है, तो 70 है न्यूमिनेटर, 9 है डिनोमिनेटर, हम इसमें डिविडेंड और डिवाइजर में नहीं जाएंगे। बस आपको याद रखना है 9 को, 9 के साथ हमने जिस नंबर को मल्टीप्लाई किया वो है क्वोशेंट, और जो 70 से 63 माइनस करने के बाद जो पोर्शन आया, जो रिमेनिंग पोर्शन आया, उसे हम कहते हैं रिमाइंडर, क्योंकि रिमाइंडर हमने वर्ड ही लिया है रिमेनिंग से। ठीक है, तो अब मैंने आपको पैटर्न बताया था, पैटर्न कैसा था, पैटर्न कुछ था ऐसा कि क्वोशेंट यहाँ पे आएगा, डिनोमिनेटर नीचे आएगा और रिमाइंडर ऊपर आएगा। तो हमने देखा कि डिनोमिनेटर क्या है, डिनोमिनेटर तो 9 ही था क्योंकि 70 बाय 9 है, तो 9 हमने नीचे लिखा। क्वोशेंट क्या है, ये वाला जो पोर्शन होता है इसे हम क्वोशेंट कहते हैं, वो यहाँ पे लिखा, और रिमाइंडर जो सबसे ऊपर लिखा। अब आप इसको रिवर्स भी करके देख सकते हैं। देखिए, 9 into seven is equals to sixty three plus seven is equals to seventy, तो वो वापस हमारी फ्रैक्शन बन गई सेवेंटी बाय नाइन। ठीक है, इसी को कहते हैं सिंपल फ्रैक्शन को मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना।
अब देखिए इनका यूज़ कहाँ होगा कि नॉर्मल फ्रैक्शन को मिक्स में कन्वर्ट करना या मिक्स को नॉर्मल में कन्वर्ट करना, इसे हम यूज़ कहाँ करेंगे? इन्हें हम यूज़ करेंगे ऐसे टाइप के क्वेश्चंस में। देखिए ये एडिशन और सब्ट्रैक्शन का है फॉर्म है, तो एडिशन और सब्ट्रैक्शन की फॉर्म हम अलग तरीके से करेंगे, मल्टीप्लिकेशन की अलग तरीके से करेंगे। ये जो है जैसे ये आपको क्वेश्चन सामने दिख रहा है, मैंने सबसे पहली लाइन में लिखा है टू वन बाई टू को हम ऐसे भी लिख सकते हैं two plus one by two, इसका वही मतलब बनेगा आज आके two one by two, three, three by four को हम three plus three by four लिख सकते हैं। वैसे ही सिक्स फाइव बाई एट को हम six plus five by eight लिख सकते हैं। अब इसका फ़ायदा क्या होगा, नॉन फ्रैक्शन वाले नंबर को हम अल-, अलग ऐड और सब्ट्रैक्ट कर देंगे और फ्रैक्शन वाले नंबर्स को हम एलसीएम लेके जो भी तरीका होता है उससे अलग ऐड या सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो इन क्वेश्चंस को जिसमें एडिशन या सब्ट्रैक्शन करनी है उसमें आपको कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, उसमें आप सीधा सीधा क्वेश्चन भी कर सकते हैं। देखिए टू वन बाई टू को two plus one by two लिखा, माइनस थ्री इसको हमने ब्रैकेट में लिख लिया three plus three by four, क्योंकि जब ब्रैकेट हटेगी तो इनके साइन चेंज होंगे। वैसे ही सिक्स फाइव बाई एट को six plus five by eight लिखा, जब ब्रैकेट खोली तो minus three minus three by four हो गया। अब टू थ्री सिक्स को हमने अलग कर दिया, अ, और इनको ऐड या सब्ट्रैक्ट कर दिया, जिसका रिजल्ट आया फाइव, और बाकी जो फ्रैक्शन वाली वैल्यूज़ हैं उसका हमने एलसीएम लिया और उन्हें सॉल्व करने के बाद हमारे पास आया सेवन बाई एट, जिसको हम लिख सकते हैं फाइव सेवन बाई एट सीधा सीधा भी, क्योंकि, अ, सोल्यूशन के स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था कि किस नंबर को हम कैसे लिख सकते हैं। और जब हम इसे मिक्स, मिक्स फ्रैक्शन को नॉर्मल में कन्वर्ट करेंगे तो मैंने ये भी आपको सिखा दिया था, eight five are forty and seven उसमें ऐड करेंगे तो forty seven by eight is your answer.
कुछ सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन में आपको बोर्ड मास का कंसेप्ट लगाना होगा। इसका बस एक बहुत छोटा सा कंसेप्ट है कि ऑफ जो है वो डिवाइड डिवीजन से पहले आता है और मल्टीप्लिकेशन जो है वो डिवीजन से बाद आता है। ऑफ भी मल्टीप्लिकेशन नहीं है, पर अगर ऑफ लिखा होगा दो नंबर्स के बीच तो आपने डिवाइड करने से पहले मल्टीप्लाई करना है, और अगर सिंपल मल्टीप्लाई होगा तो पहले आप डिवाइड करोगे फिर मल्टीप्लाई करोगे। क्वेश्चन टू क्वेश्चन ऑपरेशंस पे डिपेंड करता है। और रही बात अप्रॉक्सीमेशन की, तो डेसिमल के बाद अगर जो वैल्यू लिखी हुई है वो फाइव से ऊपर है तो आप नेक्स्ट नंबर लिखोगे, अगर वो वैल्यू फाइव से नीचे है तो आप प्रीवियस नंबर लिखोगे। जैसे कि एग्जांपल में दिखा है सेवन पॉइंट टू, तो पॉइंट टू जो है वो फाइव से नीचे आ रहा है, डेसिमल के बाद टू आ रहा है ना, टू जो है फाइव से नीचे है तो आपने सेवन लिखा। वैसे ही पॉइंट एट है जो पॉइंट एट, तो पॉइंट के बाद एट आ रहा है, एट जो है फाइव से ऊपर है तो आप यहाँ क्या लिखोगे, सेवन के नेक्स्ट नंबर यानी कि जो एट है वो लिख दोगे।
आज के PRACTICE SESSION में मैंने आपको 35 क्वेश्चन दिए हैं, तो हर क्वेश्चन एक मार्क कैरी करता है। आप अपने इन्हें ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए और उसमें से आपके कितने करेक्ट हैं, तो आपके कितने मार्क्स बने, ठीक है। और इन सब की आंसर की जो है वो एंड में अवेलेबल है, वीडियो के एंड में, पर आप उसे पहले मत देखिएगा, पहले आप खुद सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ से शुरू होता है मेरा PRACTICE SESSION और मैं आपको इसमें कुछ भी डिस्कस करके नहीं बताऊँगा, आपको बस, अ, खुद सॉल्व करना है। मैं आपको बस एक वीड-, आपके सामने क्वेश्चन रखता जाऊंगा, आप वीडियो पॉज करोगे और उसे सॉल्व करोगे, ठीक है।